So welcome back to another video guys, I hope सबच्छ होंगे तो आर अभी पीछे मैंने लेटेस्ट एक वीडियो बनाई थी UKVAEK नियू अपडेट्स मैंने कुछ शेर करे थे I think इस जो लास्ट वीडियो थी मेरी Ulster University Birmingham Campus से पहले मैंने अपलोड करे थी वो वीडियो तो उस वीडियो में हमने कुछ प्रपोजल के बारे में बात करी थी एक तो यही था कि जो 26K salary threshold है उसको change करके 40,000K salary कर दिया जाएगा अगर आप tier 2 visa लेना चाहते है skilled worker visa लेना चाहते है तो उसको implement कर दिया गया है तो अगर आपकी salary मतलब आपकी study complete हो गई है तो आपको कोई ऐसी company से offer letter चाहिए sponsorship चाहिए जो आपको 40,000K जो exact figure है वो 38,000 है 38,000 pound आपकी salary होनी चाहिए annual package तभी आप sponsorship उस company से ले सकते हैं अगर आपकी 38,000K से salary नीचे होगी तो आपको sponsorship नहीं मिलेगी तो यह एक जो update है इससे I think बहुत ज़्यादा sponsorship पे effect पड़ेगा क्योंकि जब भी आप कोई भी student अपनी study complete करता है तो उनको जो normal package मिलता है वो 26K से 30K के बीच मिलता है 40K के around package उनी को मिलता है जिनके पास मतलब जिनकी profile बहुत strong होती है और जिनको बहुत अच्छा experience होता है अगर मैं बात करूँ अपने friend की जो की architect engineer है उनका package 45K उनका तब package है क्योंकि उनको इंडिया में एप्रॉक्स आठ साल का experience है इंडिया में उनको इस field का आठ साल का experience है उसके बाद जाके उनको UK में job मिली master's complete करने के बाद 45K का उनका annual package है तो उनको sponsorship में कोई problem नहीं होने वाली तो अगर in short मैं बोलू तो 45, 40K आप्रॉक्स आपका package तभी मिलेगा जब आपको बहुत अच्छा experience होगा बहुत strong profile होगी इंटर्व्यू क्राद करना पड़ेगा तभी आपका इतना package मिलेगा नहीं तो जो minimum अगर मैं package की बात करूँ तो 26-30K के बीच में package होते हैं अगर मैं normal analyst की बात करूँ finance analyst की बात करूँ या admin jobs की बात करूँ तो इसमें minimum salary इतनी ही मिलती है तो basically इन जो step उठाया है इसलिए उठाया है कि migration cut हो कम लोग UK है यह UK बुलाना चाहते है students को लेकिन यह they don't want की यहाँ पर कोई settle हो they want की study खताम हो PSW खताम हो सब अपनी country वापेस जाए तो इनका main motive यह करने का इसलिए है कि मतलब जो 26-40 के salary threshold बढ़ा है Sir अगर मैं second update की बात करूँ second update majority को पता ही होगा कि जो dependent visa इनों ने बंद कर दिये masters में अपने dependent को साथ में नहीं ला सकते January 2024 से अगर आपको dependent को लाना है तो आप PhD के courses में ला सकते हैं right? Masters में नहीं ला सकते ये majority को I think पता ही होगा क्योंकि last year से इस topic पर बात चल रही थी and I think two months back इनोंने ये चीज़ implement करी है और अगर मैं last update की बात करूँ तो last update इसमें इनोंने clearly mention करा है कि जो overseas international care workers है right? जैसे सब इंडिया से कोई आ रहा है पार्किसान किसी भी country से आ रहा है और वो direct tier 2 visa लेके आ रहे है care worker as a care worker तो वो अपने dependent को अब नहीं ला सकते ये one of the biggest update लगी मुझे क्योंकि पहले क्या होता था कि अगर आप sponsorship ले रहे हैं तो आप अपने dependent को साथ में लेके आ सकते हैं लेकिन अब अगर आप care worker हैं तो आप अपने dependent को साथ में नहीं ला सकते और अगर आप कोई दूसरी job भी करते हैं तो at least आपकी salary annual package 38,000 pound होना चाहिए तब ही आप अपने साथ dependent को लेके आ सकते हैं तो ये कुछ new updates हैं आप comment कर सकते हैं कि ये updates मतलब useful तो बिलकुल नहीं होने वाले international students के लिए अन्यार परेज भाई के साथ जो वीडियो बनाई थी उनको 7-8 येर्स का इंडिया में experience और आर्किटेक्ट इंजीनियर एनन को UK में जो salary मिली है, annual package उनका 45K plus है and sponsorship भी उने मिलने वाली है तो उनके साथ detail वीडियो बनाई थी तो उस वीडियो का description में मैं link डाल दूँगा, तो check out करना चाते है जो architect backgrounds है, उनके लिए वीडियो useful होने वाली है, क्यों को London में कैसे job मिली, किन sites के तरो उनने apply करा, CV का क्या format रखना है, तो सब कुछ वीडियो में हमने discuss करा है, तो उसका link में description में डाल दूँगा, अब check out कर सकते है and अगर आपको कुछ भी query होती है all about uk3 at the gmail.com पर पूछ सकते है and UK lifestyle से related and ऐसे useful वीडियो आपको इस channel पर मिलती रहेंगी so please subscribe करें, right so मिलते हैं, take care, bye